सब्सक्राइब करिए Career Adda channel को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो की प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। और।
अच्छा, एक बात बता दूं कि वीडियो का टाइटल और थंबनेल देख करके आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि 10 लाख का लोन लेके पढ़ाई किया और माफ़ हो गया। ऐसे बहुत सारे लोगों ने मेरे ओल्ड वीडियो में कमेंट किया था, जो Education Loan पे मैंने वीडियो बनाई थी, तो मुझे लगा कि कहीं ना कहीं ये कन्फ्यूज़न आप लोगों का दूर करना ही पड़ेगा, और अगर ये कन्फ्यूज़न दूर नहीं हुआ तो ये महज एक अफवाह बन करके इस तरह से इस तरह से घूमती रहेगी। तो अगर देखो आप Education Loan लेते हो ना, तो मैंने जो बताया आप लोगों को बारीकियां कि Education Loan लेने से पहले आप अपना माइंडसेट सही कर लें कि नहीं, मेरे को Education Loan तभी लेना है जब मैं एक अच्छे कॉलेज में जाऊंगा, अच्छे संस्था में जाऊंगा, अच्छी जगह से पढ़ाई करूंगा, तभी आप Education Loan लें। अदरवाइज आप अगर आप Education Loan लेके पढ़ाई करते हैं तो प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। अब ये 10 लाख का लोन लिया और माफ़ कर दिया है, ऐसा कोई बैंक नहीं है कि अगर आपको जॉब नहीं मिली, 10 लाख का लोन लिया या 5 लाख का लोन लिया, 2 लाख का लोन लिया और जॉब नहीं मिली तब तक आपको पैसा नहीं देना है या तब तक आपका लोन माफ़ हो गया, ऐसा कहीं नहीं कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होता है, चाहे आपको जॉब मिले या ना मिले। कुछ कॉन्ट्रैक्ट में इस तरह से लिखा होता है कि जब हम इंजीनियरिंग कर लेंगे या एमबीए कर लेंगे, जो भी एजुकेशन कर रहे हैं, उसके 6 महीने बाद से हम लोन पे करना स्टार्ट करेंगे। तो ये माइंडसेट से बात हटाना बहुत ज़रूरी था कि 10 लाख के लोन ले ले और जब तक जॉब नहीं मिलेगी तब तक आपको देने की ज़रूरत नहीं है, या माफ़ कर देंगे, अगर जॉब नहीं लगी तो माफ़ कर देंगे लोन, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और ये पैसा है यार, पैसा आप किसी से भी लोगे, किसी भी सिचुएशन में लोगे, डजेंट मैटर कि आप क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो, वो आपको रीपे करना ही पड़ेगा। और कंपाउंड इंटरेस्ट का कॉन्सेप्ट चलता है, अगर 4 लाख रुपए लोन अगर आपको पढ़ाई के दौरान चाहिए तो जब आप पढ़ के पास आउट होंगे तो डबल हो, जा, हो जाएगा, लगभग लगभग 7-8 लाख रुपए के करीब में वो लोन हो जाएगा। और आप समझ नहीं पाओगे कि कंपाउंड इंटरेस्ट का कॉन्सेप्ट क्या है, बैंक का बैंक का रेपो रेट क्या है, उस समय क्या चल रहा, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं ये लोन वाले मैटर में। जब आप डेप्थ में जाकर के चीज़ें एनालाइज करोगे तब आपको समझ में आएगा कि ये चीज़ें किस तरह से काम करती है। चाहे आप पॉलिटेक्निक के लिए ले रहे हो, चाहे बीटेक के लिए ले रहे हो, चाहे एमबीए के लिए ले रहे हो, चाहे अब्रॉड जाने के लिए आप ले रहे हो, कहीं भी जाने के लिए अगर आप लोन ले रहे हो, तो ऑब्वियसली आपको ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है कि आपका लोन माफ़ नहीं होगा, किसी भी सिचुएशन में लोन माफ़ नहीं होगा। लोन माफ़ करने के लिए अगर गवर्नमेंट स्कीम निकालती है कि लोन माफ़ कर दिया जाए तभी वो लोन माफ़ हो सकता है, वरना किसी भी कंडीशन में लोन माफ़ नहीं हो सकता। जैसे हम लोग जब पढ़ रहे थे उस टाइम आया था कि मनमोहन सिंह की सरकार थी तो उन्होंने कहा था कि लोन माफ़ हो जाएगा, वो भी कुछ पर्टिकुलर बैंकों का लोन माफ़ हुआ था, सारे बैंकों का लोन माफ़ नहीं हुआ था। तो कुछ पर्टिकुलर बैंकों का लोन माफ़ उन्होंने किया, उसके बाद फिर जाके चीज़ें नॉर्मल हुई। तो मेरे हिसाब से आप लोग इस चक्कर में मत रहिएगा कि लोन माफ़ हो जाएगा, मत दें, नहीं तो वही है घर बिकने वाली नौबत आप लोगों के सामने आ जाएगी और चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड आप लोग कर ले जाओगे। तो जो भी Education Loan लेके पढ़ने जा रहा है, सबसे पहले डिसाइड करे कि किस संस्था में, किस कॉलेज में जा रहा है, सही है या नहीं है, प्लेसमेंट होगा या नहीं होगा, जॉब मिल जाएगी या नहीं मिल जाएगी, उसके बाद ही आगे प्रोसीड करें। अगर आप ये सब चीज़ें देख करके लोन लेते हो तो बेटर रहेगा, और अगर इन सब चीज़ों को इग्नोर करते हो तो आपके लिए बहुत खतरनाक साबित हो जाएगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही। होगा इस वीडियो आपको पसंद आया होगा। Career adda channel Telegram पे, जो लोग Telegram पे वहाँ पे भी ज्वाइन जरूर करें। Thank you.